नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। आज लेकर के आए हैं दोस्तों कंप्यूटर के 100 Mcq. परीक्षा की दृष्टि से सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमने वही क्वेश्चन लिए जो पिछली परीक्षाओं में रिपीट हुए। तो हाल ही में दो परीक्षाएं लगी हुई हैं, जेल वार्डर और Delhi police का एग्जाम लगा हुआ है। तो उनकी दृष्टि से देखें तो दो से तीन क्वेश्चन यहाँ से मिलने वाले हैं आपको, है ना। तो अब आपको पता है कि जीके में कंप्यूटर से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर आपका एग्जाम है और आप एग्जाम की तैयारी में हैं तो दोस्तों इस वीडियो को जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का टेस्ट। पहला क्वेश्चन है, देखिए कुछ बिट्स लिख रखी हैं हमारे पास जिसमें कि आठ है, है ना। इनकी डिजिट की संख्या कितनी है, आठ है। तो पूछ रहा है कि इन आठ बिट्स के समूह को क्या कहते हैं। तो इस आठ बिट के समूह को कंप्यूटर की भाषा में बाइट कहा जाता है ना। तो कहने का मतलब है एक बाइट में कितनी बिट्स होती हैं, आठ बिट होती हैं। इसको आप गिनेंगे तो कितने निकलेंगे, ये आठ निकलेंगे। तो पहला क्वेश्चन हमारा बी आंसर सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखते हैं। टर्नकी सिस्टम क्या है। तो टर्नकी सिस्टम जो होता है, किसी भी सिस्टम में हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की जो कंप्लीट करके हम बनाते हैं उसको हम टर्नकी सिस्टम कहते हैं। तो ए आंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं थर्ड। वह व्यक्ति इनपुट के लिए अपने हाथों का प्रयोग नहीं कर पाते, उनकी सहायता कौन से सॉफ्टवेयर करते हैं। यानी कि जो पीएच कैटेगरी के लोग होते हैं, है ना, तो उनके लिए कौन से सॉफ्टवेयर बनाए जाते हैं। तो स्पीच रिकग्निशन के तहत वो काम करते हैं, यानी कि बोल करके किसी चीज़ को बताते हैं और कंप्यूटर उसको एग्जीक्यूट करता है। तो थर्ड का बी आंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखते हैं फोर। निम्न में से किसमें सबसे कॉमन प्रकार की स्टोरेज डिवाइसेस होती है ना। तो ज़्यादातर कॉमन प्रकार की जो स्टोरेज डिवाइसेस आप देखते हैं वो मैग्नेटिक टाइप की होती है। किसकी होती है, मैग्नेटिक की बनी होती हैं। सी आंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा यहाँ से। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं फाइव को। कंप्यूटर के संचालन में प्रयुक्त प्रोग्राम नियम तथा कंप्यूटर क्रियाओं से संबंधित अन्य लिखित सामग्री को क्या कहा जाता है ना, जो कि चिप में दर्ज होती है हमारी चिप फॉर्मेट में, यानी कि हम जिसको लिखते हैं तो वो सॉफ्टवेयर होते हैं। एक तरह से क्या होते हैं, सॉफ्टवेयर होते हैं। तो फाइव का क्या हो जाएगा, ए आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। डेटाबेस में बैंक ऐप का क्या उपयोग होता है, है ना। तो डेटाबेस में बैकअप ऐप जो होते हैं उनका क्या प्रयोग होता है, पूछने का ये मतलब है इसका। तो खोए हुए डाटा को वापस लाने का काम होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं। किस ऑपरेटिंग सिस्टम में उपयोगकर्ता एक साथ कई कंप्यूटर ऑपरेट कर सकता है। तो ये कर सकता है दोस्तों टाइम शेयरिंग में। किसमें कर सकता है, टाइम शेयरिंग में। ए आंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। टाइम शेयरिंग में क्या होता है कि बहुत सारे कंप्यूटर एक ही व्यक्ति एक बार में कनेक्ट कर लेता है, यानी कि एक बार में कई सारे कंप्यूटर पर काम कर सकता है। तो ये होता है टाइम शेयरिंग के दौरान। क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं। गलती एक एल्गोरिदम है जिसमें गलत परिणाम निकलते हैं, इसे क्या कहा जाता है। तो इसे हम क्या कहते हैं, लॉजिकल एरर कहते हैं। क्या कहते हैं, logical error. Question number A ठीक हो जाएगा यहाँ से, यानी कि क्वेश्चन नंबर एट का विकल्प हो जाएगा ए।
क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। सी, बेसिक, कोबोल और जावा भाषाओं के उदाहरण हैं, यानी कि किस प्रकार की भाषाएं हैं। तो ये तीनों जो भाषाएं हैं दोस्तों ये हैं हाई लेवल लैंग्वेज। कैसी भाषाएं? हाई लेवल लैंग्वेज हैं। क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। यूनिक्स नामक ऑपरेटिंग प्रणाली विशेष रूप से किसमें प्रयोग लाई जाती है? तो यूनिक्स जो ऑपरेटिंग प्रणाली होती है ये वेब सर्वर्स में सबसे ज़्यादा प्रयोग की जाती है। किसमें की जाती है? वेब सर्वर्स में। तो टेन का हो जाएगा डी। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखते हैं। अंग्रेजी भाषा के समान उच्च स्तरीय कंप्यूटर भाषा कौन सी है? तो कौन सी होती है? कोबोल भाषा जो है वो अंग्रेजी के ही समान है। ए आंसर ठीक हो जाएगा इलेवन का। चलिए ट्वेल्व क्वेश्चन को देखते हैं। छोटे बच्चों को ग्राफिक रेखानुकृतियों की शिक्षा देने के लिए कंप्यूटर में किस भाषा का प्रयोग किया जाता है? तो कब बच्चों को सिखाने के लिए हम ज़्यादातर चित्रों का प्रयोग करते हैं ना, चित्रों की सहायता से बच्चों को जल्दी से कोई चीज़ समझ में आती है, जैसा कि आप जानते हैं। तो कंप्यूटर में इसके लिए तैयार की गई लोगो भाषा। कौन सी भाषा है? लोगो भाषा। तो ए आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखते हैं। हाल ही में खोली गई फाइल को दोबारा खोलने का अवसर देती है, है ना, और ऐसी फाइल को जो बार बार उपयोग में लाई जा रही है पिन करने में मदद करता है, है ना। किसी फाइल को आप बार बार खोल रहे हैं कंप्यूटर पे तो आप उसको क्या करते हैं, पिन कर लेते हैं। नीचे टास्क बार में उसको क्या कर लेते हैं, पिन कर लेते हैं ना। तो वो किसके तहत ये किया जाता है, तो ये पूछने का तात्पर्य है इसका। तो थर्टीन का सही आंसर हो जाएगा रिसेंट के तहत। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखते हैं। डॉक्यूमेंट्स एंड प्रोग्राम्स के नाम को दर्शाता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है डॉक्यूमेंट्स एंड प्रोग्राम के नाम को दर्शाता है। तो ये कहाँ पे दर्शाता है दोस्तों? टास्क बार में, है ना। टास्क बार में आप देखते होंगे कोई भी फाइल अगर आपने ओपन की है तो उसको नीचे दिखाता रहता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को देखते हैं। क्यू ए टी है ना, तो पूछ रहा है कि क्यू ए टी की फुल फॉर्म क्या होती है। तो इसकी फुल फॉर्म होती है quick access tool bar. D answer ठीक हो जाएगा यहाँ से। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देखते हैं। रोलर्स बॉल का उपयोग कौन से माउस में होता है? तो इस बॉल का प्रयोग जो होता है दोस्तों वो होता है मैकेनिकल माउस में। सी आंसर ठीक होगा। सेवनटीन क्वेश्चन को देखते हैं। मॉनिटर स्क्रीन पर डॉट्स के बीच में रिक्त जगह को क्या कहते हैं, है ना। देखिए कोई भी इमेज जो होती है वो छोटे छोटे पिक्सल को मिला करके बनी होती है, है ना, जिसे हम क्या कहते हैं, डॉट पिच के नाम से जानते हैं। सेवनटीन का ए आंसर ठीक होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट्टीन देखते हैं। TFT की फुल फॉर्म क्या होती है? तो TFT की फुल फुल फॉर्म होती है thin film transistor. C answer ठीक होगा यहाँ से, सॉरी बी आंसर ठीक होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को देखते हैं। वैक्यूम ट्यूब का आविष्कार कब हुआ था? तो जो कंप्यूटर में सबसे पहले क्या लगाए जाते थे, वैक्यूम ट्यूब लगाए जाते थे। तो इसका आविष्कार कब हुआ था? उन्नीस सौ छह में हुआ था। बी विकल्प ठीक होगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर अट्टान सॉफ्ट और क्लिफर्ड द्वारा आविष्कृत किया गया था, है ना? तो कौन सा था ये कंप्यूटर? ये था एबीसी, बी आंसर ठीक होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर बेवेज ने कल्पना की थी, है ना? तो सर्वप्रथम जो कंप्यूटर की परिकल्पना की थी किसने की थी? चार्ल्स बेबेज ने की थी, जैसा आप जानते हैं, है ना। तो सबसे पहले उन्होंने कौन सा बनाया था? एनालिटिकल इंजन बनाया था, है ना। तो ए आंसर ठीक हो जाएगा, एनालिटिकल इंजन, ट्वेंटी वन का ए। ट्वेंटी टू क्वेश्चन को देखते हैं। एटीएम तथा पेट्रोल पंपों और पेट्रोल पंपों पर निकलने वाली रसीद की छपाई में कौन से प्रिंटर का प्रयोग किया जाता है? तो ये प्रिंटर होता है दोस्तों लेजर प्रिंटर। कौन सा होता है? Laser printer. ए आंसर ठीक हो जाएगा ट्वेंटी टू का। एक मिनट, ट्वेंटी टू का होगा दोस्तों बी आंसर, है ना। थर्मल प्रिंटर होते हैं वो, कौन से होते हैं? थर्मल प्रिंटर होते हैं, ना कि लेजर प्रिंटर। तो बी होगा यहाँ से, ना कि ए। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन को देखते हैं। कंप्यूटर में टेक्स्ट और न्यूमेरिक डाटा को इनपुट करने के लिए कीबोर्ड में कौन सी की का यूज किया जाता है? तो कौन सी की का यूज करते हैं? अल्फाबेट एंड न्यूमेरिक की का, है ना। चलिए देखते हैं question number twenty four, control alt key को कहते हैं, है ना। तो कंट्रोल और आल्ट की जो होती है उनको हम क्या कहते हैं? कॉम्बिनेशन की कहते हैं। डी आंसर ठीक हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव को देखते हैं। नोटपैड फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है, है ना। तो नो नोटपैड फाइल का जो एक्सटेंशन होता है वो होता है टी एक्स टी, है ना, क्योंकि नोटपैड जो होता है हम उसमें कुछ भी टेक्स्ट नोट करते हैं, तो सीधा हो जाएगा इसका टी एक्स टी, सी वाला बिल्कुल ठीक होगा यहाँ से। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स को देखते हैं। एक विंडो से दूसरी विंडो में जाने के लिए किस शॉर्टकट का यूज किया जाता है? तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट भी है परीक्षा की दृष्टि से देखें तो। तो आल्ट और टैब को अगर आप प्रेस करेंगे तो आप दूसरी विंडो पे मूव कर जाएंगे। क्वेश्चन नंबर देखते हैं ट्वेंटी सेवन, एम एस वर्ड में कितने टेक्स्ट अलाइनमेंट होते हैं ना? तो कितने टेक्स्ट अलाइनमेंट होते हैं? तो कितने होते हैं दोस्तों? ये थ्री होते हैं, है ना। ट्वेंटी सेवन का सॉरी फोर अलाइनमेंट होते हैं। कितने होते हैं? फोर अलाइनमेंट एम एस वर्ड में। तो सी आंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा यहाँ से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, कर्सर के राइट साइड के करेक्टर को मिटाने के लिए किस की का यूज किया जाता है? तो कौन सी की का यूज करते हैं? डिलीट की का यूज करते हैं ना, राइट साइड से अगर हमको वर्ड मिटाने हैं तो। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन को देखते हैं। स्क्रीन के बैकग्राउंड को किस नाम से जाना जाता है, है ना। तो स्क्रीन का जो बैकग्राउंड होता है हमारे डेस्कटॉप का, उसको किस नाम से जानते हैं? तो उसे हम डेस्कटॉप कहते हैं। क्या कहते हैं? डेस्कटॉप। थर्टी क्वेश्चन को देखते हैं। एंड्रॉयड के नए वर्जन एंड्रॉयड एट पॉइंट जीरो का क्या नाम है, है ना। तो अच्छा क्वेश्चन है, इसको देखते हैं। तो इसको हम कहते हैं ओरियो। जो एट पॉइंट आया है वर्जन एंड्रॉयड में, जैसा कि आपको पता है आप एंड्रॉयड चलाते हैं तो इसके वर्जन समय समय पे चेंज होते रहते हैं। किट कैट नोगट, है ना। तो ये पीछे के थे, ओरियो जो आया है वो अभी का वर्जन है जो कि एट पॉइंट जीरो है।
बी आंसर ठीक होगा यहाँ से इसका। थर्टी वन क्वेश्चन को देखते हैं। कौन से प्रोटोकॉल इंटरनेट के कनेक्ट क्लाइंट को आईपी एड्रेस असाइन करता है? तो कौन सा करता है दोस्तों ये? डीएचसीपी करता है, है ना। तो बी आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू को देखते हैं। मीडिया एक्सेस कंट्रोल में निम्नलिखित में से कौन सा इस्तेमाल नहीं किया जाता है, है ना। तो मीडिया एक्सेस कंट्रोल में किसका इस्तेमाल नहीं किया जाता है? तो इनमें से दोस्तों सबका इस्तेमाल किया जाता है, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा डी वाला। बाकी इसमें जिसका इस्तेमाल नहीं किया जाता वो है ही नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं थर्टी थ्री को। W W Google dot com, W W dot Google dot com, इस यू आर एल एड्रेस में डोमेन कौन सा है, है ना, डोमेन कोड कौन सा है। तो डॉट कॉम जो होता है लास्ट का जो है ना, आप देखते होंगे डोमेन नेम होते हैं डॉट इन, इस तरह से देखते हो डॉट नेट, इस तरह के जो डोमेन होते हैं ये सब डोमेन नेम होते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए वाला। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर को देखते हैं। खाली स्थान दे रखा है, प्रोग्राम ऑटोमेटेड लोड होता है और ब्राउजर के एक पार्ट के रूप में ऑपरेट होता है, है ना। तो इसे हम क्या कहते हैं? तो इसकी खाली स्थान की जगह क्या आएगा, कहने का ये मतलब है, तो ये आएगा प्लग इन्स, है ना, बी वाला आ जाएगा प्लग इन्स, है ना। तो प्लग इन्स प्रोग्राम ऑटोमेटेड लोड होता है और ब्राउजर के एक पार्ट को रूप में ऑपरेटेड होता है ये। थर्टी फाइव क्वेश्चन को देखते हैं। एक रेफरेंस एक रेफरेंस है जो डॉक्यूमेंट एक भाग की सूचना को दूसरे भाग में दिखाता है, है ना। तो इसका सही आंसर क्या होगा? क्रॉस रेफरेंस, है ना। ये क्या होता है? क्रॉस रेफरेंस होता है। दूसरी भाग में दिखाने के लिए हम क्या कहते हैं? क्रॉस रेफरेंस कहते हैं। थर्टी सिक्स क्वेश्चन को देखते हैं। पैराग्राफ या लाइन को सेंटर अलाइन करने के लिए किस कुंजी का प्रयोग करेंगे आप? तो किस कुंजी का प्रयोग करते हैं आप? कंट्रोल प्लस ई का करते हैं। तो बी आंसर ठीक होगा यहाँ से। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं ट्वेंटी सेवन को। बाइनरी कोड में संख्या सेवन लिखी जाती है, तो सात नंबर जो कि एक डेसिमल नंबर है, इसको अगर हम बाइनरी में लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे? कहने का ये मतलब है इसका। तो वन जीरो वन, है ना, कैसे लिखेंगे? वन जीरो वन। अगर आप इसको बाइनरी में कन्वर्ट करना जानते होंगे तो आसानी से समझ गए होंगे कि इसको कैसे कन्वर्ट किया गया है। सी आंसर ठीक होगा यहाँ से। चलिए थर्टी एट क्वेश्चन को देखते हैं। कंप्यूटर विज्ञान में पीएचडी करने वाले पहले भारतीय कौन थे, है ना। तो अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इसको ध्यान रखिए, जीके का क्वेश्चन भी बन रहा है यहाँ से। तो जे राज रेड्डी थे। कौन थे दोस्तों? जे राज रेड्डी। ए आंसर ठीक होगा थर्टी एट का यहाँ से। चलिए थर्टी नाइन क्वेश्चन को देखते हैं। रिबन का इस्तेमाल किस प्रकार के प्रिंटर में किया जाता है, है ना। तो रिबन का इस्तेमाल जो किया जाता है वो किया जाता है डॉट मैट्रिक प्रिंटर में। प्रिंटर्स के आप बहुत सारे टाइप्स होते हैं, आपको पता होगा, डॉट मैट्रिक, है ना, ड्रम, इंकजेट और लेजर, थर्मल, बहुत सारे प्रिंटर चलते हैं जिनके अलग अलग काम होते हैं। तो रिबन का जो इस्तेमाल किया जाता है वो डॉट मैट्रिक प्रिंटर में किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी को देखते हैं। साइबर लॉ में डीओएस का पूरा, यानी कि पूछ रहा है डीओएस की फुल फॉर्म क्या है, तो आसानी से हम इसको बता देंगे, है ना, डिनाइल ऑफ सर्विस। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Denial of service.
चलिए क्वेश्चन नंबर 41 को देखते हैं। कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति कब आई, है ना? तो कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति किस सन में ज़्यादा देखी गई, यानी किस सन से देखी जा रही है? तो 41 का सही आंसर हो जाएगा डी, है ना, 1960 से महान क्रांति आ गई है कंप्यूटर के क्षेत्र में। चलिए क्वेश्चन नंबर 42 को देखते हैं। दशमलव ट्वेंटी फाइव का बाइनरी नंबर क्या होगा? तो इसको हम बाइनरी में चेंज करें तो कैसे लिखा जाएगा? तो लिखा जाएगा one one zero zero one, है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी वाला, 42 का बी। चलिए क्वेश्चन नंबर 43 को देखते हैं। मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है, है ना, तो मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम इनमें से कौन सा है? तो यूनिक्स जो होता है दोस्तों मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 44 को देखते हैं। इनमें से किस वर्ष विंडो 8 को बनाया गया था? तो विंडो 8 का निर्माण कौन से सन में हुआ था? तो 2012 में इसका निर्माण दोस्तों हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर 45 को देखते हैं। इनमें से किस प्रोग्रामिंग भाषा से लिनक्स विंडोज को बनाया गया है? तो किससे बनाया गया है? सी लैंग्वेज से बनाया गया है, है ना, तो सी आंसर ठीक हो जाएगा। चलिए 46 क्वेश्चन को देखते हैं। कंप्यूटर की घड़ी की स्पीड की गणना किससे की जाती है ना? तो कंप्यूटर क्लॉक पूछने का ये मतलब है कि किससे की जाती है, तो इसको आसानी से बना देंगे हम, बिट से की जाती है। किसमें मापी जाती है इसकी स्पीड? बिट में मापी जाती है। 46 का बी। चलिए 47 को देखते हैं। यूनिक्स नामक ऑपरेटिंग सिस्टम ऑपरेटिंग प्रणाली विशेष रूप से किस हेतु प्रयोग में लाई जाती है? तो किस हेतु प्रयोग में लाई जाती है? वेब सर्वर्स में सबसे ज़्यादा प्रयोग में लाई जाती है यूनिक्स ऑपरेटिंग प्रणाली जो होती है, ये बहुत ही सिक्योर प्रणाली होती है, इसलिए इसका वेब सर्वर्स में ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। 48 क्वेश्चन को देखते हैं। विंडोज एम ई में एम ई से क्या अभिप्राय है? तो पूछने का मतलब यह है कि एम ई की फुल फॉर्म क्या होगी यहाँ पर, तो इसका होगा दोस्तों ए आंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा, मिलेनियम। चलिए क्वेश्चन नंबर 49 को देखते हैं। ट्रांजिस्टर का आकार, तो ट्रांजिस्टर का आकार होता है वैक्यूम ट्यूब के कौन सा हिस्सा, पूछने का ये मतलब है। हम्म, तो कोई दिक्कत नहीं, हम आसानी से बता देंगे। वैक्यूम ट्यूब का हिस्सा एकवा हिस्सा, यानी कि ट्रांजिस्टर का जो आकार होता था बारह सौवा हिस्सा होता था, है ना। ट्रांजिस्टर इतना छोटा है कि वैक्यूम ट्यूब इतने बड़े होते थे कि जिसका बारह सौवा हिस्सा है ट्रांजिस्टर, तो इतने छोटे होते हैं ट्रांजिस्टर। वैक्यूम ट्यूब कितने बड़े होते होंगे ये आप समझ सकते हैं। अब फिफ्टी क्वेश्चन को देखते हैं। चौथी पीढ़ी के कंप्यूटरों की एक और विशेषता क्या थी, है ना। तो चौथी पीढ़ी के कंप्यूटरों की एक और विशेषता क्या थी हमें बताना है। तो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम करने की इसमें क्षमता होती है। क्या होती है? डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम आ गया था इन चीज़ों में।
चलिए क्वेश्चन नंबर 51 को देखते हैं, ध्यान से पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 51। सिम्स और कोरोल बाइडमैन ने मूक बधिर लोगों के लिए एक ऐसा सॉफ्टवेयर बनाया है जिसमें एंडी नामक एक पात्र कंप्यूटर की स्क्रीन पर प्रिंटेड टेक्स्ट को संकेत की भाषा में बदलकर बताता है। इस सॉफ्टवेयर का क्या नाम है, है ना। अच्छा क्वेश्चन है, तो इस सॉफ्टवेयर का नाम है साइनिंग अवतार, ठीक है ना। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए तब इसको देखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है, पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। 52 क्वेश्चन को देखते हैं। ब्लू जीन कंप्यूटर पेंटाफ्लॉप कंप्यूटर कहलाते हैं। पेंटाफ्लॉप कितने टेराफ्लॉप के बराबर होते हैं, है ना। तो किसके कितनों के बराबर होते हैं ये? 1000 टेराफ्लॉप के बराबर होते हैं। डी आंसर ठीक हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं 53 को। मई उन्नीस सौ अट्ठानवे में पोखरण परमाणु परीक्षण के बाद किस अनुसंधान केंद्र की कंप्यूटर प्रणाली पर पाकिस्तान हैकरों ने हमला कर दिया था? तो अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, जीके से भी रिलेट कर रहा है ये, है ना। तो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र पर हमला कर दिया था पाकिस्तान हैकरों ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में। चलिए 54 क्वेश्चन को देखते हैं। सबसे सफल रहने वाला प्रथम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन सा है, है ना, जो कि सबसे ज़्यादा सफल रहा था कंप्यूटर के क्षेत्र में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों बिजी कैल्फ, है ना। तो ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर सबसे ज़्यादा सफल रहा था, सी आंसर ठीक हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन देखते हैं 55। कंप्यूटर आधारित ज्ञानदूत नामक सूचना सेवा मध्य प्रदेश के किस शहर में चलती है? तो ये चलती है दोस्तों धार शहर में, है ना। ये आंसर ठीक होगा यहाँ से। चलिए 56 क्वेश्चन को देखते हैं। साइबर स्पेस नामक साइबर स्पेस शब्द का प्रयोग पहली बार विलियम गिब्सन ने अपने उपन्यास में किया था। उस उपन्यास का क्या नाम था, पूछने का ये मतलब है। तो 56 का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों न्यूरोमांसर, इसका सही आंसर होगा न्यूरोमांसर यानी कि डी विकल्प। चलिए 57 क्वेश्चन को देखते हैं। वेब ब्राउजर्स के जरिए वेब सर्वर से एक आइटम के लिए किए जाने वाले एकल निवेदन को तकनीकी भाषा में क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है हिट, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 58 को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन हार्ड डिस्क बनाने वाली कंपनी नहीं है? तो इन तीन, इन चारों में से कोई तीन कंपनियां हैं जो हार्ड डिस्क बनाती हैं, कोई एक कंपनी जो हार्ड डिस्क नहीं बनाती है, तो उसको हमें बताना है। तो फिलिप्स जो कंपनी है दोस्तों ये हार्ड डिस्क नहीं बनाती, बाकी तीनों कंपनी हार्ड डिस्क बनाती हैं। 59 क्वेश्चन को देखते हैं। मॉनिटर पर किस तकनीक के द्वारा आकृतियां बनती हैं उसे क्या कहा जाता है? तो जिस तकनीक से आकृतियां बनती हैं उसको बताना है हमें, तो वेक्टर ग्राफिक्स के तहत ये आकृतियां बनाई जाती हैं। चलिए 60 क्वेश्चन को देखते हैं। सभी क्वेश्चन परीक्षा की दृष्टि से बेहद इंपॉर्टेंट है, आप देख भी रहेंगे यूनिक टाइप के क्वेश्चन और सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। 60 क्वेश्चन को देखते हैं। कंप्यूटर की प्रोसेसिंग स्पीड को किसकी मदद से घटाया बढ़ाया जा सकता है ना। तो किसकी मदद से घटाया बढ़ा सकते हैं हम इसको? टर्बो स्विच की मदद से।
चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन को पोस्ट यानी कि पोस्ट की फुल फॉर्म आप हमें बतानी, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। तो पावर ऑन सेल्फ टेस्ट कहाँ लिखा है? बी वाले में लिखा हुआ है, तो आसानी से हम इसको कर लेंगे। चलिए सिक्सटी टू क्वेश्चन को देखते हैं। यूजर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर द्वारा दिए गए निर्देशों का कर्नेल द्वारा रीड एबल फॉर्मेट में बदलकर कर्नल तक कर्नेल तक पहुंचाने का कार्य करता है। तो ये कौन करता है दोस्तों? ये कर्नेल ही करता है। बी आंसर इसका ठीक होगा। कर्नेल आपका कंप्यूटर आपके मोबाइल में भी होता है। सिक्सटी थ्री क्वेश्चन को देखते हैं। कंप्यूटर सिस्टम की रीस्टार्ट करने की प्रोसेस को किस नाम से जाना जाता है, है ना। तो कंप्यूटर को रीस्टार्ट करते हैं उसको हम क्या कहते हैं? वार्म बूटिंग के नाम से जानते हैं। ये आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ से। सिक्सटी फोर क्वेश्चन को देखते हैं। लाइनेक्स एक डॉट और डॉट ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो ये मल्टी यूजर और मल्टी टास्किंग दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम होता है लाइनेक्स, है ना, जिसका प्रयोग हम कहाँ पे करते हैं? वेब सर्वर्स में भी करते हैं और यूनिक्स का भी करते हैं। तो सिक्सटी फोर का सही आंसर हो जाएगा मल्टी यूजर और मल्टी टास्किंग, ए आंसर। चलिए question number sixty five, M S Excel दो हज़ार दस में टेम्पलेट फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है? बहुत आसान क्वेश्चन है, आसानी से कर लेंगे इसको, है ना। तो एक्स एल टी एक्स होता है, सी आंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा यहाँ से। सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन को देखते हैं। आउटलुक एक्सप्रेस एक है, है ना, तो आउटलुक एक्सप्रेस क्या है आपको बताना है। तो ये होता है दोस्तों एक ईमेल क्लाइंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं सिक्सटी सेवन को। फाइल जिसमें आपके डॉक्यूमेंट्स और आपके द्वारा कस्टमाइज टूल बार और मेनू जैसी सभी चीज़ों के लिए पैराग्राफ और करेक्टर करेक्टर स्टाइल्स की परिभाषाएं होती हैं, उसे कहते हैं, है ना। तो उसे हम क्या कहते हैं? सिक्सटी सेवन का सही आंसर आप लोगों को बताना है। तो उसको हम कहते हैं टेम्पलेट। क्या कहते हैं? टेम्पलेट। आसान क्वेश्चन तक कर लेंगे। चलिए सिक्सटी एट क्वेश्चन को देखते हैं। नेटवर्कों की निगरानी सुरक्षा कार्मिक करते हैं और डॉट सुपरवाइजर करते हैं। अधिकृत नेटवर्क प्रयोक्ता के लिए अकाउंट और पासवर्ड सेट करते हैं। तो ये कौन करते हैं? ये तो है ना, इसको आसानी से समझ सकते हैं। उसको कौन करता है? नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर करता है इस चीज़ को। बी आंसर ठीक होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन को देखते हैं। व्यक्तिगत सूचना एकत्र करना और किसी दूसरे व्यक्ति के रूप में प्रभावी ढंग से बताना डॉट का अपराध कहलाता है। तो किस तरह का अपराध कहलाता है दोस्तों ये? हैकिंग, आइडेंटिटी थेफ्ट, स्पूलिंग या स्पूफिंग, है ना। तो आपको सही आंसर इसका बताना है। तो इसका कहते हैं दोस्तों हम हैकिंग। क्या कहते हैं? हैकिंग कहते हैं। सेवेंटी क्वेश्चन को देखते हैं। खाली स्थान दे रखा है, रिक्वेस्ट डाटा पर सीधे जंप करने की डिवाइस की क्षमता है, है ना। तो किस तरह की डिवाइस इसको करती है आपको बताना है सही आंसर। तो रैंडम एक्सेस, बी आंसर ठीक हो जाएगा। सेवेंटी वन क्वेश्चन को देखते हैं। ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग साइकिल में पहला चरण होता है, यह पहला चरण है, है ना। तो यह है डाटा एंट्री।
चलिए सेवेंटी टू क्वेश्चन को देखते हैं। वर्ड प्रोसेस डॉक्यूमेंट क्रिएट करते समय इस चरण में यूजर स्क्रीन और प्रिंटेड फॉर्म दोनों में पेज पर दिख, दिखते वर्ड चेंज करता है। तो करता है ये दोस्तों फॉर्मेटिंग टेक्स्ट की सहायता से। सी आंसर ठीक होगा। चलिए सेवेंटी थ्री देखते हैं। कंप्यूटर को रन और रिसोर्सेज को कंट्रोल करने के लिए निम्न में से किस ऑप्शन का प्रयोग किया जाता है? तो किस ऑप्शन का प्रयोग किया जाता है? ऑपरेटिंग सिस्टम का। सेवेंटी फोर क्वेश्चन को देखते हैं। खाली स्थान दे रखा है। सामान्य टेक्स्ट एडिट सामान्य text editor Windows operating system का पार्ट है। तो किसका पार्ट है दोस्तों ये? सेवेंटी फोर का सही आंसर आप लोगों को बताना है। तो ये नोटपैड का पार्ट होता है। चलिए सेवेंटी फाइव क्वेश्चन को देखते हैं। एम एस विंडो किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? तो एम एस विंडो किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? ग्राफिकल यूजर इंटरफेस यानी जी यू आई। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स को देखते हैं। बाई डिफॉल्ट कोई फाइल निम्न में से किस लोकेशन में जाके सेव हो जाती है? यानी आप किसी फाइल को अपने नाम से यानी किसी विशेष फोल्डर में सेव नहीं करते हो तो बाई डिफॉल्ट वो किसमें जाके सेव हो जाएगी? अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों ये, है ना। तो ये हो जाती है दोस्तों माई डॉक्यूमेंट्स में जाकर अपने आप सेव हो जाएगी। अगर आप, आप करते हैं ना, है ना, कि आप डेस्कटॉप पे करना चाहते हैं, किसी अपने स्पेशल फोल्डर में करना चाहते हैं किसी फाइल को, अगर आप किसी भी अपनी मर्जी से नहीं करना चाह रहे हैं तो, तो बाई डिफ़ॉल्ट अगर देखें तो माई डॉक्यूमेंट्स में वो आपको मिल जाएगी फाइल। सेवेंटी सेवन क्वेश्चन को देखते हैं। रन डायलॉग बॉक्स के पावर पॉइंट को ओपन करने के लिए क्या लिखा जाता है, है ना। तो रन डायलॉग बॉक्स को खोलने के लिए क्या टाइप करेंगे हम? तो सेवेंटी सेवन का पावर पी एन टी, है ना, तो power P N T C answer हो जाएगा इसका, सी विकल्प। सेवेंटी एट क्वेश्चन को देखते हैं। विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में control plus window plus F shortcut किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसको आसानी से कल कंप्यूटर में सर्च करने के लिए डी आंसर हो जाएगा। चलिए सेवेंटी नाइन को देखते हैं। अक्टूबर दो हज़ार तीन में किस कंपनी ने एंड्रॉयड का विकास शुरू किया था? बेहतरीन क्वेश्चन है दोस्तों ये तो, है ना, कंप्यूटर से तो जुड़ा जुड़ा है ही और ये जीके से भी जुड़ा हुआ है। तो एंड्रॉयड I N C किसने विकास शुरू किया था? एंड्रॉयड I N C, seventy nine का हो जाएगा डी। एट्टी क्वेश्चन को देखते हैं। Unix operating system Ken Thompson, Dennis Ritchie व अन्य द्वारा कब तैयार किया गया था? तो कब तैयार किया गया था दोस्तों ये? ये किया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर में। सी आंसर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। प्रोग्राम होता है, तो प्रोग्राम क्या होता है अभी? इंस्ट्रक्शन, है ना। प्रोग्राम में क्या होते हैं? इंस्ट्रक्शन। एट्टी वन का ए आंसर ठीक हो जाएगा। एट्टी टू को देखते हैं। एम एस एक्सेल फाइल को डिफ़ॉल्ट नाम होता है, तो इसका डिफ़ॉल्ट नाम क्या होगा? तो बुक वन हम इसको कह सकते हैं, एम एस एक्सेल फाइल का डिफ़ॉल्ट नाम होता है, तो क्या होता है? Book one.
चलिए 83 क्वेश्चन को देखते हैं। किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्रायः कौन सी होती है, है ना। तो बच-, किसी कंप्यूटर प्रोग्राम बच्चों, अभी इस क्वेश्चन को हमने डिस्कस किया है जस्ट थोड़ी देर पहले ही। तो लोगो भाषा होती है बच्चों को सिखाने के लिए। ईडीपी क्या है, है ना। तो 84 क्वेश्चन का आंसर आपको बहुत आसानी से पता चल जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग, ईडीपी कहते हैं शॉर्ट में इसको। चलिए क्वेश्चन नंबर 85 को देखते हैं। वर्तमान में कंप्यूटर प्रणाली में संग्रह संग्रहण हेतु हाई डेफिनेशन मानक का प्रकार है, है ना। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ब्लू रे डिस्क, है ना। इसकी भंडारण क्षमता जो होती है अत्यधिक होती है, यानी कि ठीक ठाक होती है। कुकी क्या है, है ना। कंप्यूटर या मोबाइल में आपकी कुकीज़ बन जाती हैं, तो कुकीज़ क्या होती है? तो ये होती है दोस्तों आपके कंप्यूटर में एक फाइल, है ना। क्या करती हैं कि आप किसी फाइल को बार बार खोलते हो, इंटरनेट पर सर्च करते हो, तो इसको ये सेव कर लेती हैं कुकीज़ अपने पास। जैसे ही आप उस टाइप वर्ड को टाइप करते हो दोबारा से तो वो सेव होता है ऑलरेडी, आप उल-, उसे उल्टा सीधा भी टाइप कर देते हो, सीधा टाइप होके आपके कंप्यूटर पर सही डाटा आपको शो कर देता है। 87 क्वेश्चन को देखते हैं। बढ़ती भंडारण क्षमता के अनुसार मध्यम भंडारण का सही क्रम है, है ना। तो इसको बताना है कि सही बढ़ते भंडारण क्रम के अनुसार इसको हमें बताते हुए चलना है। तो सी वाले में जो लिखा हुआ है दोस्तों ये बिल्कुल ठीक है, है ना। सीडी की भंडारण क्षमता थोड़ी कम होती है, डीवीडी की उससे ज़्यादा होती थी, ब्लू रे की और भी ज़्यादा है और एचबीडी की तो सबसे ज़्यादा है। चलिए क्वेश्चन नंबर 88 को देख लेते हैं। मेन फ्रेम या सुपर कंप्यूटर में एक्सेल के लिए यूजर अक्सर डॉट का उपयोग करते हैं। तो किसका प्रयोग करते हैं दोस्तों? टर्मिनल का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग? टर्मिनल। 88 का हो जाएगा ये आंसर। आप देख रहे होंगे सभी क्वेश्चन परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए 89 क्वेश्चन को देखते हैं। नेटवर्क की निगरानी सुरक्षा, ये तो क्वेश्चन हमने कवर कर लिया था दोस्तों पिछले क्वेश्चन में, ये रिपीट क्वेश्चन है ना, तो इसको छोड़ते हैं। इसका सही आंसर आपको पता ही है, बी वाला होगा, नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर। आप इसको पढ़ लीजिए। 90 क्वेश्चन को देखते हैं। कंपनियां एप्लीकेशनों की खरीदने और खुद उनका रखरखाव करने की बजाय सॉफ्टवेयर और सेवाओं को एक्सेस देने के लिए इन वेंडरों का प्रयोग करती हैं। तो किन वेंडरों का प्रयोग करती हैं भैया? एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइडरों का, एप्लीकेशन सर्विस प्रोवाइडरों का। 91 क्वेश्चन को देखते हैं। आप वर्ड डॉक्यूमेंट के साथ एक्सेल वर्कशीट डाटा लिंक नहीं कर सकते, है ना, नहीं कर सकते किससे? 91 क्वेश्चन को देखिए जल्दी से। तो कॉपी और स्टैंडर्ड कमांडो पर पेस्ट बटनों से नहीं कर सकते हैं इसे, है ना। ये आंसर बिल्कुल ठीक होगा आपका यहाँ से। चलिए क्वेश्चन नंबर 92 देखते हैं। एम टी बी एफ, है ना, तो एम टी बी एफ की आपको फुल फॉर्म बतानी है, कोई दिक्कत नहीं, हम आसानी से इसको बता देंगे। ये आंसर ठीक होगा, mean time between failure, failure, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 93 को देखते हैं। डाटा, है ना, डाटा के जीरो वन और जीरो की बिट्स को पृथक पृथक तारों में एक साथ जिस डिवाइस के द्वारा भेजा जाता है वह है, है ना। तो ये होता है सीरियल कीबोर्ड की सहायता से हम इसको भेजते हैं। 93 का डी आंसर हो जाएगा।
94 क्वेश्चन को देखते हैं। एक से अनेक, है ना, वन टू मैनी, इनमें से किस प्रारूप में देखा जा सकता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, थोड़े अपर लेवल का क्वेश्चन आ गया है ये, कोई दिक्कत नहीं है। तो हायरार्किकल मॉडल में हम इसको देख सकते हैं। 94 का सही आंसर हो जाएगा ए। इसमें many to one, many to many, इस तरह की चीज़ें चलती हैं। 95 क्वेश्चन को देखते हैं। डीडीएस का अर्थ होता है, तो डीडीएस की फुल फॉर्म आपको बतानी है, तो आसानी से हम बता देंगे, है ना। डेटा डेटा डिक्शनरी सिस्टम कहते हैं हम इसको, डीडीएस की, डीडीएस की पूरी फॉर्म को देखें तो। 96 क्वेश्चन को देखते हैं। सर्वाधिक प्रचलित ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज सबसे पहले कब लॉन्च किया गया था? तो डेट पूछ रहा है कि विंडोज कब लॉन्च की गई थी, तो इस लॉन्च की गई थी दोस्तों 10 नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को। डी आंसर ठीक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 97 को देखते हैं। इंटरनेट मेल द्वारा उपयोग किया जाने वाला प्रोटोकॉल है, है ना, तो बताना है सही आंसर हमको। तो पोप जो होता है पीओपी, है ना, तो इंटरनेट मेल द्वारा प्रयोग किया जाता है इस प्रोटोकॉल का। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं 98 को। आईपी एड्रेस मुख्यतः कितने प्रकार का होता है, है ना, तो कितने प्रकार का आईपी एड्रेस होता है हम लोगों के पास? दो प्रकार का आईपी एड्रेस होता है, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं 99 को। किस वर्ष सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज की गई थी? तो अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे होंगे, है ना। 1946 में आधुनिक कंप्यूटर की खोज दोस्तों की गई थी, तो सही आंसर हो जाएगा इसका 96, यानी कि 1946। क्वेश्चन नंबर 100 को देखते हैं। ईमेल भेजने के लिए स्पेशल प्रोटोकॉल कौन सा है? तो पीओपी भी होता है, एमआईएमई भी होता है, एसएमटीपी भी होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ये सभी। तो हमने यहाँ से कवर किए दोस्तों 100 क्वेश्चन। अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट लगता है या फिर लगता है कि सर इसका आंसर ये नहीं ये होना चाहिए, अगर किसी भी क्वेश्चन में या किसी भी प्रॉब्लम आई हो आपको क्वेश्चन में, तो आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं। आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।